पाले से बर्बाद हुई सरसों के फसल के मुआवजे को लेकर आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता भी पीड़ित किसानों के समर्थन में उतर आए हैं। किसानों के समर्थन में आज झज्जर लघु सचिवालय पहुंचे आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने प्रभावित फसलों का मुआवजा देने की मांग को लेकर यहां प्रदर्शन किया और सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं का कहना था कि पिछले दिनों पड़े पाले की वजह से झज्जर जिले में ही नहीं बल्कि हरियाणा भर में किसानों की नब्बे प्रतिशत सरसों की फसल बर्बाद हो गई है, लेकिन सरकार इन मामलों में किसानों की अनदेखी कर रही है। उनका कहना था कि पहले भी हरियाणा में किसानों की बाजरे और कपास की फसल बर्बाद हुई थी, लेकिन सरकार ने उस बर्बाद फसल का कोई भी मुआवजा किसानों को नहीं दिया। इस बार भी सरकार उसी ढर्रे पर चल रही है और किसानों को उसकी सरसों की बर्बाद हुई फसल में तो विशेष गिरदावरी करवा रही है और न ही उन्हें मुआवजा दे रही है। आम आदमी पार्टी पार्टी कार्यकर्ताओं ने पीड़ित किसानों को मुआवजा देने की मांग को लेकर एक ज्ञापन मुख्यमंत्री के नाम जिला प्रशासन के अधिकारियों को सौंपा। ज्ञापन में सरसों की प्रभावित फसल का मुआवजा पचास हजार रूपए प्रति एकड़ किसानों को दिए जाने की मांग की गई। इसके अलावा आम आदमी पार्टी की तरफ से सरकार को चेतावनी भी दी गई कि यदि प्रभावित फसलों की स्पेशल गिरदावरी सरकार की तरफ से नहीं करवाई गई तो फिर किसानों को मुआवजा नहीं दिया गया तो विरोध स्वरूप आम आदमी पार्टी सड़कों पर उतरेगी और एक बड़ा आंदोलन खड़ा करने को मजबूर होगी।
हमने ये ज्ञापन इसलिए दिया जी, हमारा भगवान तो मारा ही मारा से लाठी, दूसरा भैया सरकार भी लाठी मारा से, महंगाई बढ़ा का हमारी सरसों की जो फसल थी वो पाले ने मार करी है, उसमें जो धन होना था वो जीरो डिग्री माइनस हो गया। पहले तो बर्फ पड़ी नहीं, अभी बर्फ पड़ी तो उसका नुकसान सीधा फसल के ऊपर आया है। हरियाणा के अंदर नब्बे प्रतिशत जो सरसों की फसल है उस पर बहुत भारी नुकसान है। जल्दी से जल्दी गिरदावरी हो, किसान को पैसे का मुआवजा मिल जाए समय से। हम तो धन्यवाद करा भाई सरकारा का, ये सुन ले तो इनकी किसानों की।
आज किसको ज्ञापन दिया?
जय हिंद, जय भारत।
किसको ज्ञापन दिया आज?
हाँ, तो इसको तहसील।
आज नायब तहसीलदार के माध्यम से मुख्यमंत्री के नाम हमने ज्ञापन दिया है। जो ये किसानों की लगातार आप देख रहे हैं, चाहे पिछली फसल कपास की ले लो, बाजरे की ले लो, बाजरे की तो अभी तक पेमेंट भी नहीं हुई है। जो तीन और चार तारीख को जो किसानों ने बाजरा बेचा था, कपास में भी पिछली बारिश की वजह से नुकसान हुआ था, पाले की वजह से सरसों की खेती भी बर्बाद हो गई है। यानी पिछले दोनों फसल किसान की बर्बाद होगी और सरकार सोई रहे है, किसानों को उसका गिरदावरी करवा के तगाजे ते मुआवजा दे, ना तो किसान लामबंद होकर पूरे प्रदेश में प्रदर्शन करने को मजबूर हो जाएगा।
क्या नाम आपका?
मेरा नाम नीरज सिलाना है भाई।
ठीक।